नए कुरुशिस उधारों ने देश के हर किसान को ये आजादी दी है अपनी फसल अपनी शर्तों पर बेज सकता तुसी MSP चाक देओ, Food Corporation of India नो क्लोज कार देओ, कौन सपोर्ट करोगा किसानी नूँ संसद में पास हो चुके दो किसान बिलों के खिलाफ, विरोध पर दर्शन की हलचल पूरे देश में फैल रही है, कौन्ग्रे सहित कई विपक्षी पार्टे इस मुद्धे पर सरकार के खिलाफ हो चुकी है हाला कि राज्यसबा में ये बिल पास होने से पहले काफी हंगामा भी हुआ, विपक्षी पार्टियों ने राज्यसबा में इस बिल के खिलाफ मोर्चा भी खोल दिया, थिलाटि प्रे लाजारीों, ने ठाला वाजिए। इस शोर के बीच ये बिल लेकिन राजेसभा में भी पास हो गया राजेसभा में हुए हंगामे का मामला अगले दिन सदन में उठा सभापती ने हंगामा करने वाले संसदों के खिलाफ कारवई की हंगामा करने वाले विपक्षी दलों के आठ सांसदों को सब्ता बर के लिए निलंबित कर दिया गया इसके बाद संसद के बाहर ही निलंबित सांसदों ने धरना लगा दिया जो अब खतम हो गया है बताया जा रहा है कि सांसदों ने विपक्ष के राजे सभा से वॉक ओड करने के बाद ऐसा किया धरने पर बैठे सांसदों के मताबक एक स्वर्ण से विपक्ष ने अपनी बात कही है लगबग सभी विपक्षी दलों ने वाकट किया इसी कारण धरना समापित किया गया है पूरे देश में किसान इस बिल का विरोध कर रहे हैं सरकार द्वारा ये दिलील दी जा रही है कि इस बिल से किसानों को फायदा होगा पधान मंत्री मोदी ने देश के किसानों का बढ़ता विरोध देखते हुए एक संभोधन भी किया और किसानों को फायदे की और जोर दिया हमारे देश में अब तक उपच और विक्री की जो विवस्ता चली आ रही थी जो कानून थे उसने किसानों के हाथ पाओं बांदे हुए थे नए कुरुशी सुधारों ने देश के हर किसान को ये आजादी दी है कि वो किसी को भी कहीं पर भी अपनी फसल अपने फल सबजीया अपनी शर्तों पर बेच सकता है अगर किसानों को फायदा ही होना था तो किसान इसके विरोध में क्यूं है खाद प्रसकरन मंत्री हरसमरत कौर बादल ने भी इस बिल के विरोध में अस्थीफा दे दिया है इसके भाद भी सरकार बिल पास करवाने पर जोर देती रही अकाली दलनेता सुखपीर बादल राष्टपती से भी मिले और बिल पर हश्टाक्षर ना करने को कहा विपक्षपीर सरकार से लगातार सवाल कर रही है और अलोचना भी पंजाब के मुख मंत्री कैप्टन अमरिंदल सिंग जब से बिल संसत में पेश हुआ है तब से विरोध कर रही है उत्मटाब ही तो रोटी खान किये थूख में आज पता है कि जो ए मेसपी है मेसपी आनू मिलूगी है लेकिन अगर आहों लगज जैसे मखकी नाड होया थजी किया श्राइज थोड़ी गयानिटी चुटिटूटिशनल गयानिटी देखो किनी बार अज नी करने के काल नी करने के परसो कर देंगे चक्कन के जरूरूर। शांता कमिटी रिपोर्ट तो निक्ड़े होया दो निचोड है। FCI नू बंद कर देो, MSP बंद कर देो, बड़ा नुक्सान होंदे है देश नुक्सान होंदे है। आखिर ये बिल है क्या, पहले इसके बारे में जानते हैं। BBC के मताबिक इस बिल में एक ऐसा एकोसिस्टम बनाने का प्रावधान है, जहां किसानों और वेपारियों को मड़ी से बाहर फसल बेचने की अजादी होगी। प्रावधानों में राज्य के अंदर और दो राज्यों की बीच व्यापार को बढ़ावा देने की बाद कही गई है। मार्केटिंग और ट्रांस्पोर्टेशन पर खर्च कम करने की बाद भी कही है। इस बिल के बारे में अधिक जानकरी रवीश कुमार ने अपने शो में दी। नए अध्यादेश के मुताबिक जिसमें लिखा है कि किसान एक राज्य से दूसरे राज्य में और अपने ही राज्य में कहीं भी उपज बेख सकेंगे। अपने राज्य की मंडियों तक सीमित नहीं रहेंगे। इलक्ट्रोनिक ट्रेडिंग का सिस्टम भी होगा और ईट्रेडिंग के प्लेटफॉर्म को पारदर्शी बनाया जाएगा। कोई भी व्यक्ति या व्यापारी जिसके पास पैन नमबर है कारोबार कर सकेगा। इपलेटफॉर्म, किसान और व्यापारी पर अब कोई भी शुल्क नहीं लगेगा। नियम और शर्तें पारदर्शी होंगी और इस्थानी अभाशा में प्रचारित की जाएंगी। अपने शो में रवीष ने कृषी अर्थ शास्त्री से भी बात की और इस बिल के बारे में अधिक जानकरी लेने की खोशिश भी की। अगर चलिए हम मानके चलते हैं कि ये बिल्कुल 1991 वारी कोजिशन होगी कि जैसे रिफॉर्म्स वहां पर आये थे ये भी रिफॉर्म्स हैं कि आपने शोर करिया कि वे किसानों को अच्छा दाम रिदेगा कि कहा जा रहा है कि साब ओपन मार्कित हो जाने से आप किसान के करते हैं कि तो पैंगलोर में जाएगा उधारन के लिए पंजाब से और वहां जाके अपना हायर प्राइस जो भी होगा उसको उसको चीव करने के लिए कहने का मतलब है यह सब बाते देखने में सुनने में तो अच्छी लगती है लेकिन क्या यह प्रैक्टिकल है एक बात यह कहा जा रहा है कि सब्वान मार्केट वण कंट्री लेकिनि रियलटी हमने को मार्केट कर दी हैं वन कंट्री Two मार्केट से लिए कि यह को managing q. mt के बाहर गए प्र करते आपको आप से पर से देहां पड़ेगा चाहाए आप देए यह मैं सी मार्के के बाहर आपको कोई टे किसान सडकों पर काफी दिनों से परदर्शन कर रहे हैं और सरकार का विरोध भी कर रहे हैं ये आज भी जारी है पर साथी सरकार ने किसनमाई भी नहीं सुनी सरकार सानु तंग कर रही है जो साथा ना जाया बच्चादा कुई होता सपात शरला तरिकर वो साथा मंटियां फडांतर रोल रहे हैं साथा नर्मा कपा तेरा बगारा देनियां में चीज्ञा ने साथिया नू पाली मिल दा यह सब्धी करना गए कड्डू करना गए पिंधी कर नूप पाली मिल्वा एस शरकार ला भाई यह वेरा कर्साना नू कुछूंप रही है आज साधिया जाय जाता है जेरियाने और नू जने पर लाटना चपा रही है पच्चिय कर्दा करके थानू जने पर बेख़्मार रहे सरकार की और से इन धर्नों को खत्म करने की कोशिश भी की जा रही है आर्थिक मामलों के मंत्री मंडल समीती नेक महत्वपूरण फैसा लेते हुए छे रभी फसनों की MSP में व्रीदी के निर्ने को मनजूरी परदान की है सरकार ने गेहों की MSP 50 रुपे प्रतिक विंटल बढ़ा कर 1975 रुपे प्रतिक विंटल कर दी गई है पूर्व मंत्री शुष्मा सवराज का एक वीडियो भी काफी वाइरल हो रहा है जिसमें वेलोकसबा में 2012 में UPS सरकार द्वारा लाई इस तरह के बिल का विरोध कर रही है जो ग्रामेर अर्थ विवस्टा को जानता है केवल वो इस बात को पहचान सकता है ग्रामेर अर्थ विवस्टा ये कहती है कि आपके ये बैंकों के ATM तो आज आए हैं आरती उस किसान का पारंपर की ATM है किसान को बेकी की शादी करनी हो दिया का भात भरना हो बेन का छुचक देना हो बच्चे की पढ़ाई करानी हो बाप की दवाई करानी हो सिर्फे साफा बानता है और सीधा मुझी में आर्टी कोजा कर ख़़ा हो जाता है मैं पूछना चाहती हूँ क्या वॉलमार्ट और टेस्को उसे उधार देगा क्या उसे सम्वेदना होगी उसकी बेटी की शागी या बेन का भात बरने की उसे तो धोती और साफे वाले किसान से बगबु आएगी और कौन डारक्ट बात कर सकेगा कोई किसान से सीधा खरी देगा और नई एजेंसिया खड़ी होँगी वहीं अब सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले पंजाब के सिंगर्स भी आगए है पंजाबी सिंगर दिलजीत दोसांच किसानों के समर्थन में खड़े हैं और इस पर उन्होंने एक ट्वीट भी किया और लिखा गल किसे पॉलिटिकल पार्टी दी नहीं है गल किसान दी है ते असी सारे किसाना दे नाला पॉलिटिक साइड दे राके देश दे अन दाता दे हक्च हां दा नारा जरूर मारिये कट उकट वहीं सिंगर बबुमान ने भी इस बिल का ग्रोध किया और किसानों के साथ प्रोटेस्ट में शामिल होने की बात भी कही सत्षी काल जी मैं बबु तुसी मेरा मार कलमा नो आजो असला बना लिए कठे हो के पूंची पती आजो मूरे ला लिए पच्ची तरीक नो जाम जडांगे साल दो साल फसल रोकनी पेड़ी है जे फसला ने की में तुम मंगी लड़ी है राजता नी एसी चबै के मचूगी कहड़े हो जो दिली ता चांजर पागे नचूगी आओ तू तू मैं मचो निकटके तू ही तू करिए दिली को बहुत दमाग है दमाग ना मारना पेड़ा है हो जो कठे किसान में दूर एक ता जिंदबाग जिंदबाग जहां एक तरफ कई किसानन यह मेरे खेत की सरसों है ये मेरे खेत की गेहूं है करनक है मैं खुद किसानन पिछले 20 साल से अपने खेतों में चीज़े उगा रहा हूं और इसवार गाजर मुली शकरकंदी भी मैं लगा रखा रही है मेरी यह आप सबसे बहुत बहुत गुजारिश है कि जो मोदी सरकार हर तरह से किरसानों को शांत करने की कोशिश में जूटी है, अब ये देखना होगा कि सरकार का अगला कदम क्या होता है